हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is ashish giri। आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Chara Algae का part number two. Part number two के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे Chara Algae के Sexual Reproduction के बारे में। बीएससी या फिर एमएससी के एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे कई बार पूछा जाता है describe the life cycle of Chara algae, describe the sexual reproduction in Chara algae. तो यदि लाइफ साइकिल और Chara Algae के रिप्रोडक्शन से रिलेटेड स्पेशली Sexual Reproduction यदि पूछा जाता है तो आपको कौन-कौन से पॉइंट मेंशन करने हैं, कौन सा डायग्राम बनाना है, कितना आपको लिखना है, नोट्स आप कैसे बना सकते हैं और कैसे आप इसे आसानी से याद रख सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं डिटेल में डायग्राम के साथ डिस्कस करने वाला हूं। पार्ट नंबर वन के अंदर हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है कारा के क्लासिफिकेशन के बारे में, अकरेंस के बारे में, कारा की जो कंप्लीट प्लांट बॉडी स्ट्रक्चर है उसको हमने काफी डिटेल में डिस्कस किया, क्योंकि अगर आप लोगों को प्लांट बॉडी नहीं समझ में आएगी तो आप कैसे इसके Sexual Reproduction को आसानी से समझ पाएंगे। तो हमने कारा की प्लांट बॉडी स्ट्रक्चर को डिटेल में डिस्कस किया। साथ में स्टूडेंट्स हमने डिस्कस किया Chara Algae में डिफरेंट डिफरेंट मेथड से होने वाले वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में, जहां से शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो चलिए स्टूडेंट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए इंट्रोडक्शन। देखिए सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन लिखना है। आपका क्वेश्चन होगा कि सर यदि लाइफ साइकिल पूछी जाती है तब आपको क्या लिखना है, तो भी आपको Sexual Reproduction ही एक्सप्लेन करना पड़ेगा। Sexual Reproduction और लाइफ साइकिल में थोड़ा सा डिफरेंस ये रहता है कि जब आप कारा की लाइफ साइकिल को एक्सप्लेन करते हैं तो वहां पर आपको वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी मेंशन करना होता है, लेकिन जब आप Sexual Reproduction आपसे पूछा जाता है तो वहां पर आप सिर्फ और सिर्फ Sexual Reproduction से रिलेटेड ही टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो अगर लाइफ साइकिल पूछा जाए तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी आप लोग लिख देना। ठीक है, आपको एक नई आउटलाइन बनानी होगी जिसमें आप ऊपर की तरफ लिखेंगे कि Chara Algae के अंदर किन किन मेथड से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स हेडिंग डाल लीजिए इंट्रोडक्शन। डिस्कस करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन के बारे में। तो कारा में जो Sexual Reproduction होता है वो हाईली ओगेमस टाइप का होता है, एडवांस ओगेमस टाइप का, यानी कि इसमें आप देखेंगे मेल और female definite sex organs present रहते हैं। फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो होती है वो मेल सेक्स ऑर्गन्स के कंपैरिजन में थोड़ी बड़ी रहती है। इसके बाद आप लोग आगे नोट डाउन करेंगे the sex organs are macroscopic and large. Chara में जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो इतने बड़े होते हैं कि आप उन्हें नेकेड आईज से देख सकते हैं। वो मैक्रोस्कोपिक होते हैं, यानी कि बिना माइक्रोस्कोप के भी आप उसे देख सकते हैं। यहां पर मैं और माई थोड़ा सा डिफरेंशिएशन जरूर समझना वरना कंफ्यूज हो जाओगे। माइक्रोस्कोपिक वो एनिमल होते हैं जिन्हें आप बिना माइक्रोस्कोप के नहीं देख पाते, और मैक्रोस्कोपिक वो एनिमल होते हैं जिन्हें आप बिना माइक्रोस्कोप के भी देख सकते हैं। तो कारा के जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो बिना माइक्रोस्कोप के भी देखे जा सकते हैं, इसीलिए यहां पर टर्म यूज किया गया है मैक्रोस्कोपिक एंड लार्ज। ठीक है, आगे नोट डाउन करेंगे the male sex organ is spherical and yellow to red in colour called globule.
मेल सेक्स ऑर्गन्स को हम ग्लोब्यूल बोलते हैं, नाम याद रखना। देन उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि ग्लोब्यूल की जो स्ट्रक्चर होती है, मेल सेक्स ऑर्गन्स की जो स्ट्रक्चर होती है, जो शेप होता है वो स्फेरिकल होता है, गोलाकार होता है। और कलर की यदि हम बात करें तो येलो टू रेड कलर में वो वेरी करता है, ठीक है। इसके बाद यदि हम बात करें फीमेल सेक्स ऑर्गन्स की, the female sex organ is more or less oval and green in colour, जिसे हम न्यूक्यूल कहते हैं, ठीक है। तो मेल सेक्स ऑर्गन हो गया ग्लोब्यूल, फीमेल सेक्स ऑर्गन हो गया न्यूक्यूल, जिसे हम ओगोनियम भी बोल सकते हैं। They develop on the nodes of the branch of limited growth. आपको पता होना चाहिए कि कारा के जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो किस ब्रांच पर ग्रोथ करते हैं। ध्यान रहे स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि कारा की जो प्लांट बॉडी होती है उसमें दो तरह की इंपॉर्टेंट ब्रांचेस होती हैं। एक ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ होती है जिसकी ग्रोथ की लिमिट होती है, जो कि एक पर्टिकुलर ग्रोथ करके वो स्टॉप हो जाती है उसकी ग्रोथ। लेकिन कुछ होती है अनलिमिटेड ग्रोथ, जिनकी जो ग्रोथ रहती है वो कंटिन्यू रहती है। तो अगर हम बात करें लिमिटेड ग्रोथ की, तो वहां पर जो नोड वाला पोर्शन होता है, नोड वाला पार्ट होता है, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ भी दो पोर्शन में डिवाइड रहती है, नोड्स एंड इंटरनोड्स। तो नोड वाले पार्ट में ही कारा के सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो डेवलप करते हैं। और अगर आप लोग कारा के सेक्स ऑर्गन्स की पोजीशन देखें तो ऊपर की तरफ फीमेल सेक्स ऑर्गन्स प्रेजेंट रहता है जिसे आप न्यूक्यूल बोलते हो, और नीचे की तरफ मेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट रहता है। स्फेरिकल स्ट्रक्चर आपको दिखाई पड़ रही होगी डायग्राम के अंदर, ये जो है ग्लोब्यूल होता है, ठीक है। अभी तक इतनी बात क्लियर हुई स्टूडेंट्स। अब आपको आगे नोट डाउन करना है, most of the species are homothallic और monoecious but some are dioecious. Chara की जो ज्यादातर स्पीसीज होती है वो होमोथैलिक होती है, यानी कि मोनोसियस होती है, और कुछ जो है वो डायोसियस भी होती है। आपका क्वेश्चन होगा सर ये मोनोसियस या होमोथैलिक क्या होता है? होमो का मतलब होता है सेम। अगर मेल और female sex organ same plant पर पाए जा रहे हैं तो इसे कहा जाता है होमोथैलिक कंडीशन या मोनोसियस कंडीशन। लेकिन अगर मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स यानी कि न्यूक्यूल और ग्लोब्यूल अगर डिफरेंट डिफरेंट प्लांट पर पाए जा रहे हैं तो उसे आप कहेंगे डायोसियस कंडीशन, ठीक है स्टूडेंट्स, यानी कि वो अलग प्लांट होगा। तो ये स्टूडेंट्स हमने अभी तक कवर किया कारा के Sexual Reproduction के रिगार्डिंग एक बेसिक इंफॉर्मेशन। अब हम डिस्कस करेंगे इसके मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स के स्ट्रक्चर के बारे में और उसके डेवलपमेंट के बारे में। ध्यान रखना स्टूडेंट्स, डेवलपमेंट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है और बहुत सारी बुक में आप देखेंगे लंबी लंबी थ्योरीज आपको दिखाई पड़ती हैं, लेकिन आपको उन लंबी थ्योरीज को पढ़ने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा आपको यहाँ पर एक आउटलाइन के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा। अगर आपने इसको समझ लिया तो आप डेफिनेटली एक पेज लिख सकते हैं इसके बारे में, ठीक है। डायग्राम की मदद से इसको अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स हम डिस्कस करते हैं कारा के मेल सेक्स ऑर्गन्स के बारे में, यानी एक मैच्योर ग्लोब्यूल जो होता है उसकी स्ट्रक्चर के बारे में, उसके अंदर कौन-कौन सी सेल्स होती हैं उसके बारे में। इसको जरा ध्यान से समझना, सीक्वेंस वाइज अगर आप लोग समझोगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा।
ये जो मैच्योर ग्लोब्यूल है, हमने आपको बताया था कि ये स्फेरिकल होता है, येलो और रेड कलर में होता है। अगर हम इसकी स्ट्रक्चर को देखें तो आप देखेंगे प्रत्येक globule, each globule consist of eight curved plate, ठीक है। उसमें आप देखेंगे आउटर जो बाहरी वाला पोर्शन होता है उसमें आठ कर्व्ड प्लेट्स आपको दिखाई पड़ेंगे, जिसे आप शील्ड सेल्स बोलते हो। शील्ड यानी कि एक तरीके से सुरक्षा का काम करता है, शील्ड का काम करता है। आउटर साइड में तो हमने देखा कि शील्ड सेल्स प्रेजेंट रहते हैं। अब हम देखते हैं इनर साइड के बारे में। From the inner side of the each shield cell, यानी कि प्रत्येक शील्ड सेल के इनर साइड में centrally rod shaped structure present होती है, जिसे आप मैन्यूब्रियम बोलते हो, ठीक है। इसके बाद number third point note down करेंगे। ध्यान रखना हर एक चीज दूसरी चीज से कनेक्टेड है। शील्ड सेल से मैन्यूब्रियम आया, मैन्यूब्रियम से एक नेक्स्ट स्ट्रक्चर आएगी, तभी आपको समझ में आएगा डेवलपमेंट भी, ठीक है। तो इसलिए इसकी पूरी स्ट्रक्चर को समझना जरूरी है। The distal end of the each manubrium, प्रत्येक मैन्यूब्रियम के डिस्टल एंड पर वन और मोर ग्लोबोज सेल्स प्रेजेंट होती है, जिसे आप प्राइमरी कैपिटुला बोलते हो, ठीक है। Called primary capitula. Each primary capitulum, यानी कि प्रत्येक प्राइमरी जो कैपिटुलम होता है उससे दो या दो से ज्यादा सेकेंडरी कैपिटुलम डेवलप करता है, ठीक है। और ईच सेकेंडरी कैपिटुलम यानी कि प्रत्येक सेकेंडरी कैपिटुलम जो होती है दो से चार एंथ्रीडियल फिलामेंट आपको उस पर दिखाई पड़ते हैं। ये जो एंथ्रीडियल फिलामेंट है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसकी स्ट्रक्चर भी आपको डायग्राम में सिंपली देख सकते हैं। नंबर फोर पर आप लोग नोट डाउन करेंगे ईच एंथ्रीडियल फिलामेंट, यानी प्रत्येक एंथ्रीडियल फिलामेंट पर पच्चीस से ढाई सौ सेल्स प्रेजेंट होती है, जिसे आप एंथ्रीडियल सेल बोलते हो, ठीक है, जिसे आप एंथ्रीडियम बोलते हो या एंथ्रीडियल सेल्स बोलते हो। अब ये जो एंथ्रीडियम होती है, इन्हीं के अंदर स्टूडेंट्स आपको एंथेरोजोइड्स, एक यूनिन्यूक्लिएट बाईफ्लेजिलेट, क्योंकि दो फ्लेजिला प्रेजेंट होते हैं ना, तो इसलिए इन्हें बाईफ्लेजिलेट बोला जाता है। तो ये जो एंथ्रोजोइड्स होते हैं इसमें एक सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, यानी यूनिन्यूक्लिएट कंडीशन प्रेजेंट रहती है, बाईफ्लेजिलेट कंडीशन प्रेजेंट रहती है। और प्रत्येक ग्लोब्यूल से लगभग पच्चीस हजार से पचास हजार एंथोजोइड्स जो होते हैं फाइनली रिलीज होते हैं। तो ये अभी तक हमने डिस्कस किया इसके मैच्योर ग्लोब्यूल के स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम देखते हैं स्टूडेंट्स की कैसे इनका डेवलपमेंट होता है। हमने यहाँ पर स्ट्रक्चर में बता दो दिया कि शील्ड सेल प्रेजेंट होती है, मैन्यूब्रियम प्रेजेंट रहती है, प्राइमरी कैपिटुला से सेकेंडरी कैपिटुला बनता है उससे, और सेकेंडरी कैपिटुला से एंथ्रीडियल फिलामेंट बनते हैं, एंथ्रीडियल फिलामेंट से एंथ्रोजोइड्स बनते हैं। लेकिन ये बनते कैसे हैं, इसमें कौन-कौन से डिवीजन होते हैं, सेल डिवीजन कैसे होता है, कैसे इनका डेवलपमेंट होता है, उसको हम देखते हैं, ठीक है। तो हेडिंग डालेंगे डेवलपमेंट। जरा ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, वहां पर एक डायग्राम में आपको सिंपली कारा एल्गी के Sexual Reproduction का आउटलाइन दिखाई पड़ रहा है। इस आउटलाइन में आप ध्यान से देखेंगे तो एक तरफ ऊपर की तरफ कारा की प्लांट बॉडी है, जिस पर की जो ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ है वहां पर नोड वाले पोर्शन पर दो सेक्स ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं। यहां पर हम मान के चल रहे हैं कि हम जो Sexual Reproduction डिस्कस कर रहे हैं वो कंडीशन एक होमोथैलिक है, यानी कि होमोथैलिक स्पीसीज के अंदर हम Sexual Reproduction डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन अगर आप लोग हेटेरोथैलिक Sexual Reproduction अगर आप लोग एक्सप्लेन करेंगे, मान लीजिए कारा की कोई ऐसी स्पीसीज है जो कि हेटेरोथैलिक है, ठीक है, वहां पर डायोसियस कंडीशन पाई जा रही है, तो आपको मेल प्लांट बॉडी अलग शो करना पड़ेगा, फीमेल प्लांट बॉडी अलग शो करना पड़ेगा, बाकी सारी स्ट्रक्चर्स इसी तरह से चलेंगी। ठीक है, तो जरा ध्यान से देखिए डायोसियस कंडीशन के अंदर कारा की जो मेन प्लांट बॉडी होती है उसके ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ पर नोड वाले पोर्शन पर दोनों सेक्स ऑर्गन्स डेवलप करते हैं। मेल जो सेक्स ऑर्गन्स होता है वो नीचे की तरफ प्रेजेंट होता है, फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो है उसकी पोजीशन ऊपर की तरफ रहती है। मेल सेक्स ऑर्गन ग्लोब्यूल होता है, ग्लोब्यूल से एंथ्रीडियल फिलामेंट और एंथ्रीडियल फिलामेंट से एंथ्रोजोइड्स बनते हैं। और न्यूक्यूल जो कि फीमेल सेक्स ऑर्गन्स है, न्यूक्यूल से ओगोनियम बनेगा, ओगोनियम से ओवम बनेगा। अभी तक ये दोनों के दोनों हैप्लोइड होते हैं, लेकिन जैसे ही ये फ्यूज करेंगे इनका फर्टिलाइजेशन होगा तो जाइगोट बनेगा जो कि डिप्लॉइड होता है। लेकिन जरा सोचिए कि ग्लोब्यूल से एंथ्रोजोइड्स कैसे बनता है, न्यूक्यूल से ओवम कैसे बनता है। इसमें कुछ सेल डिवीजन होता है, इसमें जो है डेवलपमेंट होता है जिसे हम अब देखने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि ग्लोब्यूल से एंथ्रोजोइड्स का डेवलपमेंट कैसे होता है। ठीक, देखिए सबसे पहले क्या होगा। अभी तक मैंने आपको जो भी इंफॉर्मेशन डिलीवर की है उसके अकॉर्डिंग आपको पता है कि भाई जो मेल सेक्स ऑर्गन्स या फीमेल सेक्स ऑर्गन्स है वो ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ पर ही डेवलप करेगा, और किस पोर्शन में, नोड वाले पोर्शन पर। तो नोड वाले पोर्शन पर कोई भी जो सेल होती है वो एंथ्रीडियल इनिशियल सेल की तरह वर्क करती है। अब इस एंथ्रीडियल इनिशियल सेल पर ट्रांसवर्स डिवीजन होंगे। जैसे ही ट्रांसफर डिवीजन होंगे तो ये दो सेल्स में डिवाइड हो जाती है। अपर मदर सेल बनता है और लोअर जो सेल होती है वो जो है पेडिसल सेल बनती है। अब ये जो अपर मदर सेल होती है इसमें होता है वर्टिकल डिवीजन। वर्टिकल डिवीजन होते रहने से इसमें ऑक्टेंट स्टेज आती है जिसे आप बोलते हो एट सेल स्टेज। अब इस ऑक्टेंट स्टेज पर यानी कि एट सेल स्टेज में पेरीक्लाइनल डिवीजन लगातार कंटिन्यू होते रहते हैं, जिससे कि एट सेल्स वाली थ्री लेयर फॉर्म होती है। लेट मी रिपीट अगेन, ये जो आपका ऑक्टेंट स्टेज है यानी एट सेल वाली जो स्टेज है इसमें आप सिंपली देखेंगे पेरीक्लाइनल डिवीजन लगातार होते हैं। ठीक है, लगातार पेरीक्लाइनल डिवीजन होने की वजह से तीन लेयर, आठ सेल्स वाली तीन लेयर बनती हैं, एक आउटर, एक मिडल और एक इनर। आउटर में शील्ड सेल प्रेजेंट होगी, मिडल में मैन्यूब्रियम प्रेजेंट होगा और इनर में प्राइमरी कैपिटुला। प्राइमरी कैपिटुला से स्टूडेंट्स सेकेंडरी कैपिटुला डेवलप होता है, जैसा कि अभी मैं ऑलरेडी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग समझा चुका हूं। अब ये जो सेकेंडरी कैपिटुला होता है इससे दो से चार एंथ्रीडियल फिलामेंट जो है वो डेवलप करती हैं। ठीक है, अब ये जो दो से चार एंथ्रीडियल फिलामेंट है इसमें माइटोटिक डिवीजन होता है, जिससे कि पच्चीस सौ से ढाई सौ एंथ्रीडियल सेल्स बनती हैं। ठीक है, अब ये जो एंथ्रीडियल सेल्स होती हैं ये मैच्योर होकर के इसमें जब पूरी तरह से वाटर एब्जॉर्ब हो जाएगा, फिर उसके बाद वो भ्रष्ट हो जाएगा, भ्रष्ट होने के बाद एंथ्रोजोइड्स फ्री हो जाते हैं। एंथ्रोजोइड्स की अगर मैं कैरेक्टर बताऊं, यूनिन्यूक्लिएट होता है, बाईफ्लैजिलेट होता है, यानी कि उसमें दो फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं। तो ये हमने स्टूडेंट डिस्कस किया कि कैसे मैच्योर ग्लोब्यूल से एंथ्रोजोइड्स बनते हैं, ये डेवलपमेंट को हमने डिस्कस किया।
अब जरा देख लेते हैं मैच्योर ओगोनियम के बारे में, उसकी स्ट्रक्चर के बारे में और उसके डेवलपमेंट के बारे में। मैच्योर ओगोनियम जो होती है वो ओवल शेप की होती है, ठीक है, और ये जो है ग्लोब्यूल के जस्ट ऊपर की तरफ, यानी जो मेल सेक्स ऑर्गन्स होता है उसके जस्ट ऊपर की तरफ आपको इसकी पोजीशन दिखाई पड़ेगी। It consist of centrally placed one central cell, यानी कि सेंटर में इसमें एक सेंट्रल सेल प्रेजेंट होता है। उसके बाद एक स्टॉक इसमें प्रेजेंट रहता है and one large egg cell at the top. Top पर एक लार्ज, एक बड़ा सा एग सेल प्रेजेंट होता है। अब जरा इसके भी डेवलपमेंट को देख लेते हैं। मैंने आपसे कहा कि मेल और फीमेल जो सेक्स ऑर्गन्स होता है वो कारा की ब्रांच में जो लिमिटेड ग्रोथ वाली ब्रांचेस होती है वहां पर उसके नोड वाले पोर्शन पर होता है। तो नोड वाले पोर्शन पर कोई भी जो सेल होती है वो ओगोनियल इनिशियल सेल की तरफ एक्ट करने लगती है, वर्क करने लगती है। और फिर ओगोनियल इनिशियल सेल में दो ट्रांसवर्स डिवीजन होते हैं, ठीक है। यहां पर जो टी डिवीजन लिखा हुआ है इसका मतलब है दो ट्रांसफर डिवीजन होने की वजह से इसमें थ्री सेल स्टेज आती है। ये जो थ्री सेल स्टेज है इसमें यहां पर ध्यान से नोट डाउन करेंगे इसके बारे में। एक तो बनती है ओगोनियल मदर सेल, दूसरी बनती है नोडल सेल, तीसरी बनती है पेडिसल सेल। अब ये जो पेडिसल सेल होती है ये स्टॉक आगे चल करके स्टॉक का फॉर्मेशन कर देती है, ठीक है। और ये जो नोडल सेल होती है इसमें वर्टिकल डिवीजन होता है जिससे कि सिथ इनिशियल सेल बनती है, और सिथ इनिशियल सेल में जैसे ही ट्रांसवर्स डिवीजन होगा फर्दर ये सारी प्रोसेसिंग आपको दिखाई पड़ रही है, ठीक है। हम बात करते हैं ओगोनियल मदर सेल के बारे में। ओगोनियल मदर सेल के अंदर होता है ट्रांसवर्स डिवीजन, जिससे कि ये दो सेल में डिवाइड होती है। एक तो लोअर में स्टॉक बनता है और अपर में एग सेल बनता है, ठीक है। तो फाइनली हमारे एग सेल बन चुका है और लोअर में स्टॉक सेल बन जाती है जिससे कि वो अटैच रहता है। अगर हम फिर दोबारा से डिस्कस करें नोडल सेल के बारे में कि यानी इसके अंदर कौन-कौन से डिवीजन होते हैं, तभी आपको कंप्लीट डेवलपमेंट पता चलेगा। तो नोडल सेल में सबसे पहले होता है वर्टिकल डिवीजन, जिससे कि सिथ इनिशियल सेल का निर्माण होता है। अब ये जो सिथ इनिशियल सेल होती है इसमें ट्रांसवर्स डिवीजन होते हैं, जिससे कि दो सेल्स बनती हैं, एक अपर स्मॉल सेल और एक लोअर फाइव सेल बनती हैं, ठीक है। अब ये जो अपर स्मॉल सेल है इसे हम कोरोना सेल्स बोलते हैं। ये आगे चल करके क्राउन लाइक स्ट्रक्चर बनाती है टॉप पर, और दूसरा जो लोअर फाइव सेल्स होती हैं ये ट्यूब सेल्स होती हैं। ट्यूब सेल जो होती है वो इलोंगेट होकर के एक तरीके से स्पायरली ट्विस्टेड हो जाती हैं, ठीक है। वो जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ट्विस्ट हो जाती हैं और एग को प्रोटेक्ट करने का काम करती है, ठीक। तो ये हमने डिस्कस किया मैच्योर ओगोनियम के डेवलपमेंट के बारे में कि कैसे इसमें एग सेल डेवलप होता है। तो फाइनली स्टूडेंट्स अभी तक हमने कवर किया मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स के डेवलपमेंट के बारे में। अब हम डिस्कस करेंगे फर्टिलाइजेशन के बारे में, यानी फर्टिलाइजेशन कैसे होता है। फर्टिलाइजेशन के बाद जो जाइगोट बनता है जिसे आप ओस्पोर भी बोलते हो, उसमें कैसे मियोसिस डिवीजन होता है और फिर कैसे एक नई प्लांट बॉडी बनती है। इसको आप लोग फटाफट नोट डाउन करेंगे।
चलिए मेरे प्यारे दोस्तों फटाफट हेडिंग डाल लीजिए फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन को डिस्कस करने के बाद हम डिस्कस करेंगे oospore के बारे में, देन जर्मिनेशन को भी कवर करेंगे डायग्राम की मदद से, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। फर्टिलाइजेशन में आपको लिखना है during fertilization the tube cell just below the corona, यानी कोरोना के नीचे जो ट्यूब सेल्स होती है वो जो है सेपरेट होने लगती है स्लाइटली, धीरे धीरे वो जो है सेपरेट होने लगेगी and form a narrow slits और ओपनिंग, एक ओपनिंग का फॉर्मेशन करती है जहां से कि एंथेरोजोइड्स जो होते हैं वो एंटर करते हैं। The antherozoids get entry through this slits, वो इसी स्लिट्स के थ्रू ही एंट्री करेंगे। Out of many aggregated antherozoids towards the slits, यानी आपको पता है स्टूडेंट 20,000 से लेकर के 50,000 एंथेरोजोइड्स इतने सारे बनते हैं, वो सभी के सभी जो है उस स्लिट्स के पास, उस ओपनिंग के पास पहुंच जाते हैं, लेकिन उनमें से, ठीक है, उनका जो एग्रीगेशन देखने को मिलता है काफी सारे इकट्ठा हो जाते हैं, उनमें से सिर्फ एक ही होता है जो कि एंट्री कर पाता है। Only one comes near the receptive spot of the egg, ठीक है, एग के रिसेप्टिव स्पॉट तक के सिर्फ एक ही पहुंच पाता है। On contact with the egg it fuses and form a oospore, और फिर उसके बाद जैसे ही वो एग के कॉन्टेक्ट में आएगा वहां पर फ्यूजन होगा और फ्यूजन के बाद वो जो है oospore का फॉर्मेशन करता है जिसे आप जाइगोट भी बोलते हो। तो यहां पर दो हैप्लोइड गैमेट आपस में फ्यूज करते हैं और फ्यूज करने के बाद oospore यानी जाइगोट बनाते हैं जो कि डिप्लॉइड होता है। ठीक है, अब आप लोग हेडिंग डाल लीजिए oospore। फर्टिलाइजेशन को कवर करने के बाद oospore बनता है जिसे आप जाइगोट भी कह सकते हैं। ये जो oospore बना है ये बहुत ही हार्ड होता है, स्फेरिकल शेप का होता है और डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आपको दिखाई पड़ेगा, yellow, brown, red and black, ठीक है, वेरियस कलर्स में आपको दिखाई पड़ते हैं। It is surrounded by four layer wall, चार स्तरों से जो है सराउंडेड रहता है, घिरा रहता है। अब हम बात करेंगे स्टूडेंट्स oospore के जर्मिनेशन के बारे में, कैसे ये जर्मिनेट करता है, ये इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है इसका। इसमें आपको लिखना है during germination the nucleus of oospore migrate towards the upper region. जिस समय जर्मिनेशन होता है स्पोर, उसमें क्या होगा, जो न्यूक्लियस होगा वो माइग्रेट करता है अपर रीजन में, अपर रीजन में पहुंच जाएगा, देन अंडरगोज माइटोटिक डिवीजन, और उसमें माइटोटिक डिवीजन से चार हैप्लोइड न्यूक्लियाई बनते हैं। चार हैप्लोइड न्यूक्लियाई बनने के बाद students the oospore then divides into two unequal cells. जो oospore होता है वो दो अनइक्वल सेल में डिवाइड हो जाता है। अपर जो होता है वो लेंटिकुलर सेल होता है, लोअर जो होता है वो बेसल सेल होता है। इन दोनों सेल में जो है डिवाइड हो जाता है। ये जो बेसल सेल होती है इसमें तीन न्यूक्लियाई प्रेजेंट रहते हैं और जो अपर सेल होती है उसमें सिर्फ एक ही न्यूक्लियाई प्रेजेंट रहता है। बेसल सेल की जो तीन न्यूक्लियाई है बाद में जो है डीजनरेट होने लगती है, ठीक है, ग्रेजुअली डीजनरेट, धीरे धीरे वो जो है डीजनरेट हो जाएगी। लेकिन ये जो एक न्यूक्लियाई जो कि अपर लेंटिकुलर सेल में है ये फंक्शनल होती है, ये एक्टिव होती है, ठीक है। अब जैसे ही oospore वाल जो है वो रप्चर हो जाती है, फट जाती है, तो ये जो है प्रोजेक्ट आउट, ये जो है बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के बाद जो है डिवाइड माइटोटिकली, ये जो न्यूक्लियाई जो प्रेजेंट है जो कि फंक्शनल होता है इसमें माइटोटिक डिवीजन होता है, जिससे कि दो सेल्स बनती हैं। एक तो लार्जर प्रोटोनिमल सेल बनती है, यानी एक सेल बड़ी होती है लार्ज और एक सेल स्मॉल बनती है।
ये जो स्मॉल सेल होती है ये राइजोडल इनिशियल सेल की तरफ वर्क करेगी। ये आगे चल करके राइजोइड्स का फॉर्मेशन करेगी, जैसा कि हमने थैलस के स्ट्रक्चर के अंदर देखा, कारा की जो प्लांट बॉडी होती है उसमें जड़ों का काम, रूट्स का काम राइजोइड्स ही करते हैं। तो ये जो स्मॉल सेल बनी है ये राइजोडल इनिशियल सेल की तरफ वर्क करती है। थोड़ा यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक है, इसको ठीक कर लेना। इनिशियल सेल की तरफ वर्क करती है और आगे चल करके जो है राइजोइड्स का फॉर्मेशन करती है। वहीं यदि हम बात करें जो बड़ी सेल्स होती है, लार्ज सेल्स होती है, वो जो है प्रोटोनिमल इनिशियल सेल की तरफ वर्क करती है। ये जो है बॉडी का अपर पार्ट बनाती है। राइजोइड्स को छोड़ करके जो बॉडी का अपर पार्ट्स है, जो अपर ब्रांचेस होती है, branch of limited growth, branch of unlimited growth, जिसके अंदर हम देखते हैं कि वो फर्दर नोड्स एंड इंटरनोड्स में डिवाइड होती है। तो ये जो प्रोटोनिमल इनिशियल सेल होती है आगे चल करके नोड्स एंड इंटरनोड्स बनाती है, ठीक। तो ये हमने स्टूडेंट डिस्कस किया आज के इस वीडियो के अंदर कारा के अंदर Sexual Reproduction के बारे में, जिसमें कौन-कौन से पॉइंट आपको मेंशन करने थे। एक तो आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन हेडिंग डाल करके लिखना है, देन उसके बाद आप लोग जो इसका मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स है उसके स्ट्रक्चर के बारे में लिखेंगे, फिर उसके डेवलपमेंट के बारे में लिखेंगे, देन फर्टिलाइजेशन, ओस्पोर, जर्मिनेशन, ये तीनों पॉइंट आपको एक्सप्लेन करने पड़ते हैं Sexual Reproduction के अंदर, ठीक है। अगर आपसे लाइफ साइकिल पूछता है तो वहां पर आपको थोड़ा सा वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को भी मेंशन कर देना है कारा की लाइफ साइकिल के अंदर। एक चीज फाइनली मैं आपको बता देता हूं कि male and female sex organs का जो डेवलपमेंट का डायग्राम है वो डायग्राम आप लोग एग्जाम पेपर की रिटर्न कॉपी में बनाएंगे। और फाइनली जो जर्मिनेशन का डायग्राम है, अगर आपके पास टाइम हो तो आप लोग इसका भी डायग्राम बना दें, ठीक है, आपको बिल्कुल कंप्लीट मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे वॉल्वॉक्स के बारे में। हमने Oedogonium को भी कंप्लीट कर लिया है, कारा को भी कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे Volvox Algae के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।